Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। सो, ये एक शॉर्ट रीडिंग होती है और बिल्कुल टाइमलेस है। जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। सो थ्री ऑफ कप्स मेरी नज़र से गुजरा है। सेलिब्रेशन, हैप्पी टाइम्स में भी आप लोग याद कर रहे हैं और आपके पर्सन भी। हो सकता है आपका कनेक्शन फ्रेंडशिप से शुरू हुआ था या वो आपके साथ फ्रेंडशिप को बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। Nine of wands, two of swords, okay, seven of swords, the emperor. Okay, so अभी आपके पर्सन आपको जो भी दिखा रहे हैं it's a facade. I feel कि वो इस वक्त बहुत स्ट्रगल में हैं, बहुत कन्फ्यूजन में हैं और ये इंसान आपके साथ ऑथेंटिक नहीं है। बेसिकली वो आपसे आपको ये दिखा रहे हैं कि सब कुछ ठीक है, वो बिल्कुल कंट्रोल में है, हर चीज़ लाइफ ठीक चल रही है। Knight of cups, knight of pentacles, the lovers, oh my god, the devil. Bottom पर हमारे पास है knight of swords. So I feel कि बहुत कन्फेशंस हैं जो आपके पर्सन आपसे करना चाहते हैं बट नहीं कर रहे। I do feel for some के दे फील कि they've completely lost themselves. Two of pentacles, so balance. So I feel यहाँ पे Capricorn, Aries, Gemini, Pisces, Cancer, Libra, Aquarius, ये स्टार साइंस यहाँ पर बहुत स्ट्रांगली हैं। इसमें से कोई आपका या आपके पर्सन का हो सकता है बट ज़रूरी नहीं है। सो, इस वक्त आपके पर्सन बेसिकली आपको ये दिखा रहे हैं कि चीज़ें बिल्कुल ठीक हैं, अंडर कंट्रोल हैं, लाइफ ठीक चल रही है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। ये इंसान बहुत परेशान हैं, स्टक हैं, कंफ्यूज्ड हैं। आई डू फील कि आपके पर्सन के इर्द गिर्द कोई टॉक्सिसिटी है, ये एडिक्शंस हो सकती हैं, कुछ और चीज़ें हो सकती हैं। आई डू फील कि ये इंसान बहुत ऑब्सेसिवली आपके बारे में सोच रहे हैं और ये इंसान आपसे कन्फेशंस करना चाहते हैं बट वो अपने कन्फेशंस को दबा रहे हैं, मतलब अपनी फीलिंग्स को दबा रहे हैं और इस वक्त पूरी कोशिश कर रहे हैं कि वो ये बातें आपसे शेयर ना करें। अभी तक अगर आपको आपके पर्सन की तरफ से कम्युनिकेशन नहीं मिली है, कोई एक्शन नज़र नहीं आ रहा है और आपको लग रहा है कि ये इंसान बहुत स्लो है, उसका रीज़न ये है कि वो हर दिन अपने आप से लड़ रहे हैं। हर दिन उनका दिल करता है आपसे कुछ कन्फेस करने को, आपको कुछ बहुत कुछ कहने को, बट वो अपने आप को रोक लेते हैं विद द सेवन ऑफ सोर्ड्स। और फिर जितना उन्हें आपसे प्यार है वो नहीं आपको दिखाना चाह रहे इंसान, मतलब the struggle is real I feel.
This is real I feel. इतना ज़्यादा वो आपके आपके लिए ऑब्सेशन फील कर रहे हैं, इतना ज़्यादा ऑब्सेसिव थॉट्स हैं, इतना ज़्यादा आपसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं। I don't know कि अभी तक उन्होंने रीच आउट क्यों नहीं किया है, अभी तक आपकी तरफ वो क्यों नहीं आए हैं, बिकॉज़ ये एनर्जी जो है ये बहुत इंटेंस है, मतलब अभी तक उनको आ जाना चाहिए आपकी तरफ। सो, कुछ लोगों के लिए I do feel with the knight of swords कि इंसान सडनली एकदम से उनकी कॉल आएगी आपको, मैसेजेस uh, आएंगे बहुत सारे बैक टू बैक, चार पांच मैसेजेस हो सकता है एक साथ वो आपको करेंगे या कॉल ही कर लेंगे डायरेक्ट। सो बड़ी फास्ट कम्युनिकेशन आ रही है। उन्होंने कोशिश बहुत की अभी तक सप्रेस करने की, हाइड करने की, आपको ये दिखाने की कि सब कुछ ठीक है उनकी ज़िंदगी में, हर चीज़ अंडर कंट्रोल है और वो ठीक हैं, राइट। बट डीप डाउन बहुत आपकी याद आ रही है, आप आपके बारे में सोच रहे हैं, थॉट्स हैं, मतलब हो सकता है कि वो सब्सटेंसेस का सहारा लेते हैं अपने आप को नम करने के लिए, अपनी फीलिंग्स को नम करने के लिए, ताकि वो कुछ सोचें ना, एडिक्शंस यू नो। बट वो जितनी इन चीज़ों को यूज़ कर रहे हैं उतना ज़्यादा उसका अफेक्ट नेगेटिव हो रहा है और नम नहीं कर पा रहे हैं। सो एक वक्त ऐसा आता है कि वो चीज़ें भी आपको नम नहीं कर पाती हैं और आप बिल्कुल अपनी सैनिटी खो बैठते हैं। तो इसका बड़ा गलत अफेक्ट होता है ऑब्वियसली हमारी बॉडी पर, हमारे माइंड पर। तो आई रियली फील कि ये इंसान फाइनली अब आई फील कि वो नहीं अपने इमोशंस को दबा पाएंगे, छुपा नहीं पाएंगे और बोल पड़ेंगे, कम्युनिकेट करेंगे ये आपसे, बिकॉज़ अब उनके लिए टू मच हो रहा है, उनसे अब नहीं रहा जा रहा। सो आई फील कि अब वो रेजिस्ट नहीं कर पाएंगे। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then love you lots, bye bye.